हेलो लर्नर्स, हम कर रहे हैं हमारी book number 1 basic elements for a short story. किसी भी स्टोरी को ले लीजिए, उसका जो बेसिक एलिमेंट सबसे पहले आता है वो है प्लॉट एंड Structure. इसीलिए जो हमारी पहली यूनिट है उसका नाम है प्लॉट Structure. इस यूनिट में हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं how to make the short story interesting, जिसमें हमने बात की थी need for design and manner of telling के बारे में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके वो वीडियो देख लीजिए और सीरीज के साथ कनेक्ट कर लीजिए। आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा how to make the short story appear true, how to give meaning to a short story. आपने जो स्टोरी लिखी है उसे आप कैसे एक मीनिंग दे सकते हैं, और उसके बाद हम क्लाइमेक्स के बारे में बात करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं how to make the short story appear true से। देखिए, इस यूनिट को शुरू करने से पहले, स्टडी को थॉरोली करने से पहले मैं आपको एक बात कह देना चाहती हूँ कि हम इस जो यूनिट है इसमें हम फैंटेसी को थोड़ा दूर रख रहे हैं। ये जो टॉपिक होगा वो टोटली बेस्ड होगा ह्यूमन माइंड के ऊपर। An interesting plot may be pure fantasy. जो एक इंटरेस्टिंग प्लॉट होता है ना, वो हो सकता है कि प्योरली फैंटेसी के ऊपर बेस्ड हो, आप एज अ राइटर आपने उसको प्योरली इमेजिन किया हो, that would interest only certain types of reader, और वो हो सकता है कि कुछ सर्टन टाइप ऑफ रीडर्स को ही इंटरेस्ट करे, सो उन, उनके, उन्हें एक्साइट करे, उन्हें इंटरेस्टिंग लगे। बट यहाँ पे हम जो हमारा टॉपिक का कंसर्न होगा इस यूनिट में वो है उन लिटरेरी स्टोरीज के ऊपर जो रिवील करती हैं ह्यूमन कंडीशंस को टू the reader. जैसे कोई रीडर है उसे ये पता लगेगा आपकी लिटरेरी स्टोरी रीड करके कि अच्छा, अगर ये चीज़ एक ह्यूमन के साथ हैपन हो रही थी तो उसका माइंड किस डायरेक्शन में वर्क कर रहा था, कौन से थॉट्स उस ह्यूमन के, ह्यूमन मीन्स यहाँ पे मैं कैरेक्टर की बात कर रही हूँ कि कैरेक्टर के माइंड में कौन से थॉट्स आ रहे थे, उसे कैसा फील हो रहा था। सो, इस जो यूनिट है इसका जो पूरा फोकस रहेगा वो ह्यूमन माइंड के ऊपर रहेगा। फैंटेसी के बारे में हम कभी और यूनिट में बात करेंगे। सबसे पहले जो आपकी, अगर आपको अपनी स्टोरी को सच्चा दिखाना है ना, अपीयर आपको ऐसा कराना है कि ये बिल्कुल सच्ची है, तो आपका जो प्लॉट होना चाहिए वो बहुत ही क्रेडिबल होना चाहिए। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि ये जिस पे भरोसा ही ना किया जा सके, ऐसी चीज आपने नहीं लिखनी है। अब इस प्लॉट को क्रेडिबल कैसे बनाना है, हमने जितनी भी आज तक यूनिट्स कवर की हैं प्रीवियस, उसमें हमेशा मैं कहती हूँ कि आपको अपना जो प्लॉट है उसको क्रेडिबल बनाना है, क्रेडिबल बनाना है। क्रेडिबल का मतलब होता है भरोसा, जिस पे भरोसा किया जा सके। अब उसको बनाना कैसे है, देखिए उसको बनाने की आपको दो टिप्स दी गई हैं। सबसे पहली जो टिप है, familiar incidents yet in new way.
आपको अ, अ, इसमें चलिए नेक्स्ट भी कर लेते हैं। Next is to make your story plausible. अब आपको दो टिप्स दे दी गई हैं। सबसे जो पहली है वो क्या कह रही है कि आपको एक फेमिलियर इंसिडेंट को उठाना है, वो आपकी लाइफ में हुआ हो सकता है, वो आपके किसी फ्रेंड की लाइफ में हुआ, हुआ हो सकता है, और वो आपके किसी भी रिश्तेदार, कहीं पे भी आपने कुछ चीज़ देखी है और जो आपके दिल में आ गई है, अब आप उस पर स्टोरी लिख रहे हो। जैसे कि हमने हमारी Fundamental norms of writing वाली बुक में क्या कवर किया था कि कंटेंट कहाँ से आता है, कंटेंट आता है एक्सपीरियंस से। सो, आपने किसी चीज़ को एक्सपीरियंस कर लिया है, आप किसी चीज़ के साथ फेमिलियर हो गए हो, और आप जो लोग हैं वो किसी चीज़ के साथ फेमिलियर हैं, बट आप में उस, आपने उसमें ना न्यू चीज़ का तड़का लगा देना है, ऐसी बात करनी है, ठीक है। अब फेमिलियर topics कौन से होते हैं? देखिए डेथ है जो, बर्थ है जो, ये ऐसे topics हैं जो सारी दुनिया के साथ फेमिलियर हैं। अब आपने क्या करना है, फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए हम बात कर रहे हैं, मान लीजिए कि आप एक डेथ पे स्टोरी लिख रहे हैं, आप स्टोरी लिख रहे हैं एक ऐसे इंसान के ऊपर जो अभी एक डेथ बेड के ऊपर है। अब उसका ह्यूमन माइंड, उसका जो आपका कैरेक्टर है ना, उसका माइंड कैसे वर्क कर रहा है आप वो बताओगे अपने रीडर्स को। सो, आप दुनिया को पता है कि डेथ हर एक इंसान की होती है, बट वो इंसान अपने डेथ बेड पे क्या चीज़ के बारे में सोच रहा है, उसकी पूरी लाइफ की जर्नी के बारे में सोच रहा है, और या फिर किसी फिलोसॉफिकल थॉट के बारे में सोच रहा है कि हमारा बर्थ ही क्यों होता है, हमारा लाइफ का पर्पस क्या है। उसके माइंड के जो थॉट्स हैं ना, वो आपको अपने रीडर को बड़े ही इंटरेस्टिंग वे में बताने हैं। सो, उससे क्या होगा, एक तो आपकी स्टोरी क्रेडिबल बन रही है क्योंकि सारी दुनिया फेमिलियर है कि डेथ तो होनी ही होनी है, सारी दुनिया को पता है कि बर्थ होता ही होता है और उसके बाद लोग मर जाते हैं। सो, एक टॉपिक क्या है, आपका टॉपिक फेमिलियर है, जैसे शादी का टॉपिक है, that is familiar, लोग शादी करते हैं। सो, जितने भी फेमिलियर topics हैं, जब आप उसको कोई न्यू ट्विस्ट देते हो, आप अपना न्यू थॉट देते हो, उससे क्या हो जाता है, आपकी स्टोरी जो है वो क्रेडिबल बन जाती है। नेक्स्ट है कि एज अ स्टोरी टेलर, जो स्टोरी टेलर होता है ना, वो देखिए दुनिया का कोई भी स्टोरी टेलर ले लीजिए, उसकी जो जो बेस्ट स्टोरी होगी ना, वो आपको ऐसा लगेगा कि ये तो सच्चाई है। सो, जो स्टोरी टेलर होता है ना, वो वेडेड टू ट्रुथ, उसकी समझ लो कि ट्रुथ से तो उसकी शादी हुई हुई है, ठीक है। सो, वहां पे क्या है, आप एज अ राइटर आपकी क्या ड्यूटी है कि आपको अपने रीडर को ऐसा फील करवाना है कि आपने जो भी लिखा है वो बिल्कुल रियल है।
और उसे रियल मतलब प्लॉजिबल का मतलब होता है कन्विंसिंग। आपका जो रीडर है, आपको रीड करने वाला है, उसे ऐसा लगना चाहिए, आपने उसे कन्विंस करना है कि जो भी आपने लिखा है वो बिल्कुल सच है। सो, अभी I hope आपको क्लियर हो गए होंगे कि कैसे, कौन से दो तरीकों को आपने अपने माइंड में रखना है जब आप एक SHORT STORY लिख रहे हो। पहला है कि आप एक फेमिलियर टॉपिक उठाइए जो भी आपकी लाइफ में अगर हुआ है। ज़रूरी नहीं कि कई, कई बार क्या होता है कि आप कुछ न्यू एक्सपीरियंस करते हो, सो बहुत सारे चांसेस हैं कि वही चीज़ें हैं जो आ, किसी और ने एक्सपीरियंस की हो या फिर ना की हो। सो, आपका जो फर्स्ट आपकी टिप है वो क्या है, फेमिलियर इंसिडेंट्स को उठाइए और उन्हें न्यू ट्विस्ट दीजिए, उससे आपकी स्टोरी क्रेडिबल बनेगी। दूसरा है कि आपको उसे एज रियल बनाना है जितना आप बना सकते हो, ठीक है। प्लॉजिबल का मतलब होता है कि कन्विंस करना है अपने अपने रीडर को कि आपने जो लिखा है वो बिल्कुल ट्रू है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं how to give meaning to a short story. आप कैसे एक SHORT STORY को मीनिंग देते हो। Wish to achieve for your story is the answer to this question. अब आपने मीनिंग क्या देना है वो बेस्ड है कि आपने पहले क्या सोचा है कि अच्छा जो, जो भी मैंने लिखा है ना उस, उसका मैंने अचीव क्या करना है। जो आपने अपनी अचीवमेंट सोच के रखी है कि आपने कोई मैसेज कन्वे करना है अपने रीडर तक, तो आपकी अचीवमेंट क्या है वो उस पे बेस होता है कि आप अपना मीनिंग क्या बनाते हो, ठीक है। A reader should never find himself compelled to ask what does it all mean. एक जो रीडर है अगर उसने आपको रीड किया है, एंड आ गया है अब स्टोरी का, अब उस पे जाके उसको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि अच्छा ये राइटर ने लिखा था, इस सब का मतलब क्या हुआ। सो, ये चीज, इसको आप काउंटर करने के लिए एक टिप है आपके लिए कि जो भी आपने स्टोरी लिखी है ना उसको किसी को रीड करने को दो। ये तो जितने फेमस राइटर हैं, जितने बड़े-बड़े राइटर हैं, वो क्या करते हैं, उनका तो सर्कल बन जाता है ना। सो, वो अपने फ्रेंड्स को देते हैं, अपने जो क्रिटिक होते हैं ना उनको देते हैं कि आप इसमें रीड करके हमें बताइए कि क्या आपको इसमें से मीनिंग क्या आपको निकलता लगता है। सो, वो क्या है, वो आपका जो रीडर होगा, जिसको जैसे आपका कोई फ्रेंड है, आप उसको देकर अपना वर्क वहां से उससे रिव्यू ले सकते हो, ठीक है। Reader often get the wrong signals due to some weakness in the plot. यहाँ पे देखिए मीनिंगलेस स्टोरी कब बनती है? मीनिंगलेस स्टोरी बनती है जब आपका जो सिग्नल आप देना चाहते हो वो कैप्चर ना कर पाए दूसरा इंसान, और वो क्यों नहीं कर पाता? जब प्लॉट में वीकनेस होती है। सो, अगर आपका प्लॉट वीक है, आप अगर आपको सामने वाला आपका वर्क रीड करके कहता है कि, आपका फ्रेंड ही आपका वर्क रीड करके कहता है कि देखो मुझे ना थोड़ा समझ नहीं आया, सो, इसका साफ मतलब क्या है? दो रीजन हो सकते हैं, या तो आपका फ्रेंड आपके लेवल पर नहीं आ पाया है, और दूसरा रीजन हो सकता है कि आपका प्लॉट वीक है, ठीक है। अगर आपका जो फ्रेंड है आपका रिव्यू देने वाला है वो इंटेलिजेंट है अकॉर्डिंग टू you, तो हो सकता है कि आपका जो प्लॉट है वो वीक है। उसकी वीकनेसेस क्या होती हैं, आपको कौन सी बातों का ध्यान रखना है अगर आपको लगता है कि आपका प्लॉट वीक तो नहीं है कहीं।
सबसे पहली बात होती है डिग्रेशन। देखिए डिग्रेशन क्या होता है, जैसे आपने कोई स्टोरी लिखनी शुरू की, ठीक है, बट उसका जो मैसेज आपने सोच के रखा था, आपने सोच के रखा था कि मुझे इस स्टोरी से इस चीज़ को अचीव करना है, मुझे ये जो स्टोरी मैंने लिखी है उसकी जो मेरी अचीवमेंट है वो मेरी ये होनी चाहिए। सो, अगर आपका जो मैसेज है वो मेन सब्जेक्ट से हट गया है, आप लिखना कुछ और चाहते थे, आप अचीव कुछ और करना चाहते थे, बट हाफ में आते आते और एंड क्लाइमेक्स तक जाते जाते आप कहीं और चले गए हो। सो, अगर डिग्रेशन हुई है आपकी स्टोरी में, सो, वो एक रीज़न हो सकता है कि आपका जो प्लॉट की वो वीकनेस हो। इसको कैसे आप हटा सकते हो? देखिए कई बार क्या होता है राइटर्स के साथ, वो लिखना चाहते हैं एक स्टोरी बट उसको इतना लेंथी कर देते हैं, इतनी एक्स्ट्रा डिटेल्स दे, दे देते हैं किसी भी चीज़ को, इतना एटमॉस्फेयर क्रिएट करने के चक्कर में कि एटमॉस्फेयर अच्छा हो, उनकी जो स्टोरी है वो ख़राब हो जाती है, जो उनका मेन मैसेज होता है ना उससे हट जाती है। देखिए Short story की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, अगर आपका नॉवल है वहाँ पे एटमॉस्फेयर सेट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, बट जब आप एक Short story लिख रहे हो ना तो आप कोशिश कीजिए कि इस, इस जो आपकी वीकनेस है उसको ख़त्म करने के लिए कि उसको जो आप एटमॉस्फेयर क्रिएट कर रहे हो ना उसको शॉर्ट करो, उसको ज़्यादा लेंथ मत दो, ठीक है, जो लॉन्ग पाउजेज हैं उसे उसको अवॉइड करो। इससे क्या होगा, आपका एक प्लॉट है जो उसकी एक वीकनेस जो है वो कम हो जाएगी। नेक्स्ट वीकनेस क्या हो सकती है आपके प्लॉट में? नेक्स्ट है डिफेक्शन। डिफेक्शन आपने ये वर्ड पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा सुना होगा। क्या होता है ये वर्ड का मीनिंग? मान लीजिए आप अभी पॉलिटिक्स की बात करते हैं कि जैसे कोई नेता है वो पहले इलेक्शन किसी और पार्टी से जीतता है और एंड में आकर वो you know जब उसको सेंटर में जो उसको एमएलए वगैरह बनना होता है तो वो क्या करता है, किसी और पार्टी को ज्वाइन कर लेता है। सो, वो स्टार्टिंग तो किसी और पार्टी से पार्टी से करता है बट एंड में क्या मतलब मिडल में आकर क्या, क्या करता है, किसी और पार्टी में चले जाता है। सो सिमिलरली अगर आपने जो अपनी स्टोरी की स्टार्टिंग है किसी और चीज़ से की थी और मिडल में आते आते आपने उसको कहीं और ही ले गए हो, तो वो क्या है, आपका प्लॉट वहां पे वीक हो गया है। सो, जब आपने एक चीज़ को सोच लिया है कि मुझे ये अचीव करना है, अगर आप मिडल में अपना जो पाथ है वो चेंज कर देते हो तो आपकी स्टोरी जो है वो एक तरीके से ख़राब हो सकती है, आपकी जो स्टोरी है वो मीनिंगलेस हो सकती है। नेक्स्ट है मैसेज। देखिए बहुत सारी ऐसी स्टोरी होती हैं, स्टोरीज होती हैं जिनमें कोई मैसेज नहीं होता और वो बहुत अच्छी लगती हैं, रीडर्स को इंटरटेन करती हैं। सो मैसेज इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं होता है, बट मैसेज अगर आप दे सकते हो तो उससे आपको दो फायदे होंगे। सबसे पहले आपकी एज अ राइटर आपका जो स्टेटस है वो रेज होगा, ठीक है। जो आपके फैंस बनेंगे वो आपको क्यों फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि आ, उनके पास एक वैलिड रीज़न है कि ये मेरा फेवरेट राइटर है और ये हमेशा अच्छी स्टोरी में जो इसका स्टोरी का मैसेज होता है वो बहुत अच्छा होता है।
सो मैसेज का मेन पर्पस यही है, स्टोरीज बेसिकली इंटरटेन करने के लिए होती हैं। कुछ रीडर्स होते हैं जो वो एक दुनिया से डिस्कनेक्ट होकर दूसरी दुनिया में जाना पसंद करते हैं, राइट, एक इमेजिनरी वर्ल्ड में जाना पसंद करते हैं। सो मैसेज का सिर्फ एक पर्पस होता है कि वो आपका कंटेंट रिच कर देता है और आपको एक स्टेटस दे देता है एज अ राइटर। सो ये हो गई हमारी तीन बातें जिनको हमने ध्यान में रखना है। अगर आपको लग रहा है कि आपकी स्टोरी मीनिंगलेस है तो उसमें हो सकता है कि प्लॉट में तीन कमियां हो। पहली हो डिग्रेशन की, कि आप मैसेज कुछ और देना चाहते थे बट आपने जो बाकी की चीज़ें हैं, जो बाकी का जो प्लॉट के अलावा एटमॉस्फेयर है वो इतना क्रिएट कर दिया है, स्टोरी को इतना लेंथी कर दिया गया है कर दिया है कि आपकी जो स्टोरी है वो मेन मकसद से भटक चुकी है। दूसरा रीज़न हो सकता है डिफेक्शन का, कि आपने स्टार्टिंग कहीं और से की थी। फॉर एग्जांपल आपने स्टार्टिंग की थी एक लव स्टोरी से, बट आपने आते आते उसको ऐसा क्लाइमैक्स के चक्कर में, सस्पेंस के चक्कर में ऐसा ख़राब कर दिया है कि आपका रीडर कह रहा है कि अच्छा स्टार्ट क्या हुआ था एंड क्या हो गया। सो, अगर आपके रीडर के माइंड में ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं। थर्ड है कि आप मैसेज, अगर आपको लगता है कि इसमें कोई मैसेज नहीं है तो आप उसमें मैसेज दे सकते हो। मैसेज का सिर्फ एक पर्पस होता है कि वो आपके कंटेंट को रिच करता है और आपका स्टेटस है जो वो राइटर्स कम्युनिटी में एलिवेट करता है। I hope आपको ये क्लियर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं हम क्लाइमैक्स के ऊपर। देखिए क्लाइमैक्स होता क्या है। क्लाइमैक्स एक ऐसा पॉइंट होता है स्टोरी में जब जो इमोशंस होते हैं वो मैक्सिमम इंटेंसिटी पे होते हैं, वो इतने इंटेंस होते हैं कि as a reader you know कभी कभी आपको लगता है ना कि you know I got goose bumps, मेरे तो you know रोंगटे खड़े हो गए, ऐसी स्टोरी मैंने रीड की। रीडर ऐसा करता है या आप एज अ रीडर ऐसा करते होंगे। सो वो क्या है, क्लाइमैक्स में ऐसा पॉइंट आ गया कि जो इमोशनल इंटेंसिटी है वो बहुत ज़्यादा हाई हो गई। अब क्लाइमैक्स में क्या होता है, कई जो बिगनर्स राइटर होते हैं, जो बिगनर राइटर होते हैं वो सोचते हैं कि हमें इसको एक लॉजिक देना है। देखिए ऐसा नहीं होता है। आप हमेशा, ज़रूरी नहीं है कि हाँ लॉजिक होना चाहिए क्लाइमैक्स में, अच्छी बात है, बट आपका जो क्लाइमैक्स है वो इलॉजिकल भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे कि ज़रूरी नहीं होता कि आप अपने क्लाइमैक्स में कोई सॉल्यूशन करो। कई बार जो बिगनर राइटर होते हैं उन्हें लगता है कि हमें ज़रूर सॉल्यूशन देना चाहिए कि कॉन्फ्लिक्ट आपने क्रिएट किया, क्लाइमैक्स कैसे क्रिएट होता है किसी कॉन्फ्लिक्ट से, आप एंड कैसे करते हो। अगर आप सो एज अ बिगनर हो तो आप सोचोगे कि मैं इसका कोई सॉल्यूशन दे देता हूँ। ज़रूरी नहीं है गाइस, आपको सॉल्यूशन देने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप ओपन एंड भी अपनी स्टोरी का कर सकते हो। नेक्स्ट जो एलिमेंट का आपको ध्यान रखना है कि क्लाइमैक्स में ऐसा नहीं होता कि सरप्राइज एसेंशियल हो, ठीक है। कई बार आपको लग आ, हम हम बहुत सारी क्लाइमैक्स पे भी आएंगे जो एक प्रॉपर यूनिट आएगी, बट ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि जो हमारा सरप्राइज है वो एसेंशियल एलिमेंट नहीं होता है, ठीक है। अब हमने आपको तीनों टॉपिक को हमने कवर कर लिया है। आई होप आपको ये टॉपिक्स क्लियर हो गए होंगे। सो, आप इस चैनल को ज़रूर गाइस सब्सक्राइब कर लीजिए सो that आप सारी वीडियोस को देख पाएँ और कोई भी वीडियो मिस ना करें। Thank you so much for watching. May God bless you all.